गाइस अस्सलाम वालेकुम। तो आज हम बनाने वाले हैं एग ग्रेवी। तो चलिए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं।
हाय गाइस, अस्सलाम वालेकुम। देखिए मैं यहाँ पर अंडे ले चुकी हूँ और इसमें थोड़ा नमक डाल के मैं बॉईल कर ली हूँ। उसके बाद इसका छिलका अपन ऐसे उतार लेंगे। उसके बाद देखिए गाइस, यहाँ पर थोड़ा मसाला जैसे कि लाल मिर्च, थोड़ा हल्दी, नमक डाल के हम थोड़ा इसे कट लगा लेंगे। लगा लेके इसे हम अच्छे से तवे पे, कढ़ाई में हो तल लेंगे। तल लेने के बाद थोड़ा मिर्च, नमक मैं पहले बोल चुकी हूँ ना, ये फिर रिपीट कर रही हूँ, सॉरी गाइस। यहाँ पर देखिए हम अच्छे से इसे कर लेके हम इसमें ऑयल में तल लेंगे। तलने के बाद जो है सो वही ऑयल में, आप कुछ बोलिए, आपको कैसा बना था ये?
ये अच्छा बना था, बहुत टेस्टी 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 बना था।
गाइस मेरे साथ क्या हुआ मालूम, यहाँ पर मैं तलने में एक अंडा मेरे से खुल चुका था, तो ये मैं थोड़ा इस, अब चला नहीं नहीं थोड़ा आप लोग बोलेंगे ये अंडा फूट चुका है, वैसा नहीं, उबलने में मैं ऐसा तलने में।
तो मैं
यहाँ पर देखिए, हाँ मैं अंडे तल ली हूँ, तल के वही तेल में मैं पूरे खड़े मसाले डाल ली हूँ।
खुल चुका था वो।
उसके बाद प्याज डाल लेके अच्छे से अपन इसे, गाइस ये ढाबा नहीं, ये रेस्टोरेंट को ऐसा है माशाल्लाह बहुत अच्छा बना था। मैं यहाँ पर अलग से ग्रेवी बना ले रही हूँ, जैसे कि लाल मिर्च, धनिया पाउडर, ज़ीरा पाउडर और हल्दी डाल के मिर्च डाल।
नहीं, ये सच में बहुत टेस्टी बना था गाइस, सीरियसली मैं कोई झूठ नहीं बोल रही हूँ। आप ट्राई करो और सेम मसाले डालो आप तो ये बहुत टेस्टी बनेगा।
जैसा कि ये रेसिपी है गाइस वैसा ही फॉलो करो आप, माशाल्लाह इतना आप लोगों को बहुत मस्त, हाँ इंजॉय होगा।
इंजॉय।
जैसा कि आप पकवान सीख रहे हैं, गर्ल्स के लिए भी बहुत सिंपल रेसिपी है।
आ आ आ बस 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 जाने दो ये चीज़ क्यों हो रही
<laughs> नहीं नहीं वो सीखना पड़ता ना अभी।
भाई। ये आप ऐसे ट्रायल कर सकते हैं, कभी बोर कर रहा है तो कुछ मैगी में आप ये मसाला बना के अंडों की जगह मैगी भी डाल सकते हैं, नहीं?
मैगी मैगी भी यूज़ कर सकते हैं, अब आपकी विश है।
हाँ तो मामा कब खिला रहे मैगी के साथ
इंशाल्लाह बनाएंगे। गाइस आप लोग कमेंट्स कीजिए मैं मैगी कैसा बनाती हूँ क्या है, मैं इंशाल्लाह आपको रेसिपी दे दूँगी।
बताएं। चलो गाइस अब मैं तो थक चुकी हूँ, मैं चली खाने। तो आप क्या करो, इसे subscribe.
देखिए गैस यहाँ पर हम फाइनल लुक देंगे। माशाल्लाह ये बहुत टेस्टी, मैं ये मतलब ऐसा नहीं बोल रही गाइस मैं ही हूँ बना, लेकिन नेचुरल में ये बहुत टेस्टी बना था। आप लोग भी ट्राई कीजिए, हमें कमेंट्स कीजिए, लाइक subscribe कीजिए।
अल्लाह हाफिज़।
अल्लाह हाफिज़।